हेलो दोस्तों, नमस्कार। Exist Academy में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं हार्दिक अभिनंदन है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, ज़बरदस्त होंगे और आप लोगों की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। चलिए आज हम लोग हिंदी की इस श्रृंखला में आज हम वाक्य पढ़ते हैं। यह एक बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर होता है जो हर वनडे एग्जामों के लिए एक से दो नंबर में क्वेश्चन पूछ ही लिया जाता है। तो आइए सबसे पहले समझते हैं वाक्य क्या होते हैं और वाक्य के प्रकार क्या होते हैं और वाक्य के अंग कौन-कौन से होते हैं। इन सभी बातों पर हम विस्तृत अध्ययन करते हैं। तो सब लोग एकदम बढ़िया तरीके से तैयार हो जाइए और शुरुआत करते हैं सबसे पहले वाक्य। आइए समझते हैं वाक्य क्या होता है। एक ये आपका चैप्टर का नाम है वाक्य। वाक्य वाक्य किसे कहते हैं? यदि कोई भी व्यक्ति पूछे आपसे कि वाक्य क्या होता है तो आपको एक लाइन में बताना है कि शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं। पहले इसकी परिभाषा लिख लेते हैं। शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं। अब शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। एक एग्जाम्पल जैसे है आपका रमेश खाना घर गया। देखिए एक वाक्य लिखा हुआ है, रमेश खाना घर गया। देखिए इस वाक्य को आप पढ़ेंगे तो ये शब्दों का समूह है, ये आपका शब्दों का समूह है, लेकिन क्या सही तरीके से लिखा हुआ है? शब्दों के सार्थक समूह को, इसी शब्द को पकड़ना है, कह रहा सार्थक, तो शब्दों का सार्थक समूह ही वाक्य कहलाता है। तो एक शब्द ये लिखा है, ये चार प्रकार के शब्द लिखे हुए हैं। इस शब्दों का क्या लिखा हुआ है? समूह तो लिखा हुआ है, लेकिन क्या इसका कोई अर्थ हम समझ पा रहे हैं? क्या इस वाक्य का हम कोई निश्चित भाव प्र-, प्रकट कर पा रहे हैं? नहीं कर पा रहे हैं। रमेश खाना घर गया, इसका कोई अंश या कोई मतलब नहीं निकल पा रहा है, इसका कोई अर्थ नहीं निकल पा रहा है। तो इस चीज को हम लिख सकते हैं रमेश घर गया और खाना खाया। क्या इस बात को समझ पाए? अब यहाँ पर देखेंगे तो ये आपके शब्द हैं, ये सभी शब्दों का एक समूह है और समूह मिलकर के इसका एक अर्थ निकला और इसका एक निश्चित भाव निकला कि नहीं निकला, इसका एक निश्चित भाव निकला।
और वर्डों का क्या, शब्दों का समूह हुआ और अर्थ निकला, तो हमने इसको क्या नाम दे दिया, वाक्य नाम दे दिया। फिर से कंप्लीट बात को समझिएगा कि वाक्य क्या होते हैं। शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं। और शब्दों, आप तो शब्द देख पा रहे होंगे पहले सेंटेंस में, ये आपका शब्दों का समूह तो लिखा हुआ है, लेकिन इसका कोई निश्चित भाव और अर्थ समझ में नहीं आ रहा है। जब इसी वाक्य को हम इस तरीके से लिख दिए तो इस वाक्य का, इसमें देखिए ये प्रकार के शब्द दिखाई दे रहे हैं, तो ये शब्दों का समूह हुआ और इसका कुछ ना कुछ अर्थ भी निकला या निश्चित भाव निकला, और जब निश्चित भाव निकला तो इसी को हमने नाम दे दिया वाक्य। आई होप कि आप लोग वाक्य के कॉन्सेप्टों को बहुत बेहतर तरीके से समझ पाए होंगे। अगर ना समझ पाए हों तो इसका एक और बढ़िया सा एग्जाम्पल समझ लेते हैं। एक दूसरा एग्जाम्पल आइए समझते हैं। राम माता घर गई, ये दूसरा वाक्य लिखा हुआ है, ये भी आपका शब्द है, ये सभी शब्द दिखाई दे रहे हैं और ये सभी मिलकर के शब्दों का समूह भी बना रहे हैं, लेकिन इसका कोई निश्चित भाव नहीं निकल रहा है, या आप समझ सकते हैं इसका कोई भी अर्थ नहीं प्रकट हो पा रहा है, इसलिए यह वाक्य की श्रेणी के अंतर्गत नहीं आते हैं। हम इसको और किस तरीके से लिख सकते हैं, लिख सकते हैं राम की माताजी घर गई। अब देखिए एक सेंटेंस का इसका मतलब समझ में आ रहा है कि ये शब्दों के क्या हैं, समूह हैं, और इसका हमें अर्थ पता चल रहा है, मतलब एक निश्चित भाव का बोध हो रहा है और निश्चित भाव का बोध हो रहा है, इसलिए क्या कहा जाएगा, वाक्य। क्या यहाँ पे अर्थ निकलेगा कि राम की माताजी घर गई, इसका अर्थ निकला। आई होप कि आप लोग वाक्य को बहुत बेहतर तरीके से समझ पाए। आइए एक इसकी और बढ़िया परिभाषा समझ लेते हैं। एक बढ़िया परिभाषा इसकी क्या होती है। पहली परिभाषा तो आप समझ पाए होंगे, शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं। दूसरी परिभाषा को अच्छे तरीके से समझिए। दूसरी परिभाषा क्या है, शब्दों का वह समूह, शब्दों का वह समूह जो जो किसी निश्चित भाव का बोध कराए, जो किसी निश्चित भाव का बोध कराए, उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही हम वाक्य कहते हैं। जैसे हमने दोनों बातों को यहाँ पे मेंशन कर दिया, एक तो इसका सार्थक अर्थ निकल गया और यह शब्दों का वह समूह जो निश्चित भाव बोध कराए वो निश्चित भाव का बोध करा रहा है, यही क्या हो जाएगा, वाक्य हो जाएगा। इतनी सी बात आप लोग समझ पाए होंगे। चलिए अब समझते हैं वाक्य के दो अंग होते हैं। कौन-कौन से वाक्य के दो अंग होते हैं? वाक्य के दो अंग होते हैं।
वाक्य के दो अंग होते हैं, एक आपका होता है, एक आपका होता है उद्देश्य और दूसरा क्या होता है, विधेय होता है। दूसरा क्या होता है, विधेय होता है। अब चलिए एक समझ लेते हैं उद्देश्य क्या होते हैं और दूसरी बात को समझ लेते हैं विधेय क्या होते हैं। तो आइए सबसे पहले इसको थोड़ा सा आप नोट कर लीजिएगा, उसके बाद आगे चलते हैं। आइए हेडिंग बना लीजिएगा। सबसे पहले उद्देश्य क्या होते हैं, उद्देश्य यहाँ पे लिख लीजिएगा, किसी भी वाक्य में, किसी भी वाक्य में कर्ता को ही, कर्ता को ही उद्देश्य कहा जाता है, उद्देश्य कहा जाता है। किसी भी वाक्य में कर्ता को ही उद्देश्य कहा जाता है। परिभाषा से समझ लीजिएगा, अभी जब हम एग्जाम्पल करवाएंगे उस एग्जाम्पल में हम बढ़िया तरीके से समझाएंगे। दूसरी बात को समझिएगा, विधेय क्या होता है। दूसरी बात को समझिएगा, विधेय क्या होता है। किसी भी वाक्य में, वाक्य में कर्ता को छोड़ करके, छोड़कर जो भी अन्य बातें लिखी हुई होती हैं, अन्य बातें लिखी हुई होती हैं, उसे ही हम क्या बोलते हैं, उसे ही हम विधेय बोलते हैं। मतलब किसी भी वाक्य के दो अंग होते हैं, एक उद्देश्य होता है। तो उद्देश्य का मतलब होता है कि हमने यहाँ पे समझ लिया कर्ता को ही क्या बोलते हैं, उद्देश्य बोलते हैं। अब कर्ता के बाद जो कुछ भी बच रहा है, इसका मतलब किसी भी वाक्य में कर्म भी होता है और क्रिया भी होती है। इसका मतलब है कर्म है और क्रिया है, इन्हीं को हम क्या बोल देते हैं, विधेय बोल देते हैं। एक आप एग्जाम्पल के माध्यम से अच्छे तरीके से इसको समझिएगा। जैसे एक वाक्य लिखा है, राम खाना खाता है। अगर राम खाना खाता है तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि इस वाक्य में उद्देश्य कौन सा होगा और इस वाक्य में विधेय कौन होगा। तो उद्देश्य का मतलब हमने बताया कि कर्ता होता है, बाकी कर्ता के अलावा जो कुछ भी वाक्य में मेंशन होता है उसे ही हम विधेय कहते हैं। तो ये कर्ता का मतलब क्या होगा, ये राम क्या हो जाएंगे, कर्ता हो जाएंगे। इसका मतलब है यह राम क्या हो जाएंगे, उद्देश्य हो जाएंगे। हो जाएंगे या नहीं हो जाएंगे। इसी तरीके से एक खाना आपका क्या होगा, कर्म होगा, और एक खाना खाता है मतलब ये आपकी क्या हो जाएगी, क्रिया हो जाएगी। तो ये आपका कर्म है और ये क्रिया है, और दोनों का क्या, दोनों को हम क्या बोलते हैं, विधेय बोलते हैं। तो हमने क्या परिभाषा बताया कि किसी भी वाक्य में कर्ता को उद्देश्य कहते हैं, बाकी जो कुछ भी बच गया उसे हमने क्या नाम दे दिया, विधेय नाम दे दिया। I hope कि आप लोग उद्देश्य और विधेय की बातों को बेहतर तरीके से समझ पाए होंगे। एक एग्जाम्पल के माध्यम से और समझते हैं, इसमें थोड़ी सी और चीज़ें होती हैं जो समझने लायक होती हैं। दूसरा एक बहुत महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है, इसको समझिएगा। दूसरी बात को समझिएगा, मोहन फल खाता है। मोहन फल खाता है दूसरा एग्जाम्पल है। और हमने कहा कि जो एग्जाम्पल में कर्ता होते हैं वही कर्ता आपके क्या हो जाते हैं, उद्देश्य हो जाते हैं। ये कर्ता आपके क्या हो जाएंगे, उद्देश्य हो जाएंगे। ये फल आपका कर्म हो जाएगा, खाना आपकी क्रिया हो जाएगी। और क्रिया और कर्म, सॉरी हाँ, क्रिया और कर्म की बात करेंगे तो एक क्रिया है और प्लस कर्म है, और हमने इसको नाम दे दिया क्या, विधेय नाम दे दिया। तो कर्ता के बाद जो कुछ भी बच जाता है उसे ही हम क्या बोलते हैं, विधेय बोल देते हैं। इतनी सी बात शायद आप लोग बहुत अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। किसी को उद्देश्य और विधेय में किसी भी प्रकार का कोई दुख तकलीफ तो नहीं है। किसी को, किसी भी व्यक्ति को यदि यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा कि हाँ ये चीज़ें सर समझ में नहीं आई है। आइए इसी उद्देश्य और इसी विधेय के बाद जो और चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं उसको समझ लेते हैं। इसी उद्देश्य में मान लीजिए क्या सर हर बार यही छोटा सा ही वाक्य दिखाई दे देगा। मान लीजिए हमने कहा राम खाना खाता है, मोहन फल खाता है, वह घूमने जाता है, क्या सर यही सिंपल वाक्य ही रहेगा उद्देश्य और विधेय में? मान लीजिए कोई लंबा सा एक वाक्य दे दिया गया और उसमें पूछा जाए कि क्या आपके यहाँ पे उद्देश्य होते हैं और क्या विधेय होते हैं, तो बताना थोड़ा सा असंभव हो जाएगा। तो उन चीज़ों को समझ लेते हैं, थोड़ा सा बड़े एग्जाम्पल को करते हैं। आइए बड़े एग्जाम्पल को यहाँ पे समझते हैं। एक तीसरा आपका एग्जाम्पल है, मोटा व्यक्ति मीठे अंगूर खाता है, मीठे अंगूर खाता है। आइए अब इसको समझते हैं कि कोई भी व्यक्ति यदि पूछ ले कि सर इसमें आपको बताना है कि यहाँ पे उद्देश्य क्या होता है और विधेय क्या होता है। देखिए मोटा व्यक्ति लिखा हुआ है तो ये व्यक्ति तो आप इतना सब बात को आप अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे कि ये करता है। अब ये करता है तो ये करता है, इसका मतलब ये भाई साहब आपके क्या हो जाएंगे, उद्देश्य हो जाएंगे। बाकी ये आपका अंगूर खाता है, ये अंगूर खाना क्या हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, विधेय हो जाएगा। होगा या नहीं होगा ये विधेय। और मीठा है उस फल की क्या हो जाएगी, विशेषता हो जाएगी। होगा या नहीं होगा। अब बात को समझना है कि ये जो मोटा बच गया है, अब देखिए कर्ता के साथ क्या लिखा हुआ है, मोटा लिखा हुआ है, और एक कर्म और क्रिया के साथ क्या लिखा हुआ है, मीठा लिखा हुआ है। तो एक कर्म के साथ लिखा हुआ है तो कर्म आपका क्या होता है, विधेय होता है। अर्थात एक कर्म के साथ लिखा है तो ये मीठा हो जाएगा विधेय का विस्तार। क्या हो जाएगा भाई साहब, विधेय का विस्तार। अब ये व्यक्ति लिखा है, व्यक्ति है कर्ता और कर्ता है तो ये हो जाएगा उद्देश्य, और व्यक्ति के साथ मतलब उद्देश्य के साथ लिखा हुआ है तो भाई साहब मोटा को हम क्या बना देंगे, मोटा को बना देंगे उद्देश्य का, उद्देश्य का विस्तार। क्या बना देंगे, उद्देश्य का विस्तार। कोई मेरे दोस्त यहाँ तक दिक्कत है, यहाँ तक किसी को कोई दुख तकलीफ है? अगर है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं। दूसरा लिखा है सुंदर लड़की सुंदर लड़की जोर जोर से रोती है, रोती है। अब इस वाक्य में बताना है कि उद्देश्य क्या होते हैं और विधेय क्या होते हैं। एक बात आप लोग इसके पहले वाले एग्जाम्पल में यह भी समझ लीजिएगा कि ये जो उद्देश्य का विस्तार लिखे हुए हैं ये दोनों उद्देश्य की ही श्रेणी में आएंगे। जरूरी नहीं है कि आप इसको उद्देश्य का विस्तार बताइए, लेकिन ये वास्तव में उद्देश्य का विस्तार ही होता है। लेकिन आप इसको सेट कर सकते हैं, यह उद्देश्य है, कर्ता उद्देश्य है, बाकी जो बचा यही क्या हो जाएगा, विधेय हो जाएगा, जो आपकी परिभाषा में बताई गई है। दूसरी बात को समझते हैं, यहाँ पे लिखा है सुंदर लड़की, और लड़की की बात करेंगे तो लड़की यहाँ पे कर्ता होगी, और कर्ता को ही हमने क्या नाम दे दिया, उद्देश्य नाम दे दिया। इतनी सी बात में कोई दुख तकलीफ है। और इस लड़की के साथ आने वाला शब्द क्या है, सुंदर है। इसका मतलब यह सुंदर क्या हो जाएगा, यह सुंदर उद्देश्य का विस्तार होगा। क्या होगा, उद्देश्य का, उद्देश्य का विस्तार होगा या नहीं होगा, हो जाएगा। बाकी जो कुछ भी बचा है, जो कुछ भी ये पूरा बचा है, ये आप एक तरीके से समझ लीजिएगा, ये आपका क्या होगा, विधेय होगा। मतलब यहाँ पे रोना क्या हो जाएगा, क्रिया है, और ये आपकी क्या हो जाएगी, विधेय हो जाएगी। लेकिन कह रहा है जोर जोर से रोने लगी, इसका मतलब यह जोर जोर से क्या हो जाएगा, इस कर्म के साथ लग, सॉरी क्रिया के साथ लगा है, कर्म के साथ लगा होता, क्रिया के साथ लगा होता तो ये क्या होता, विधेय का विस्तार। अर्थात ये आपका क्रिया के साथ ये हो जाएगा विधेय का विस्तार, विधेय का विस्तार। ठीक, अब पूरी बात को एक बार अच्छे से फिर से समझ लेते हैं, क्या होता है उद्देश्य और क्या होता है विधेय। तो उद्देश्य हम कर्ता को कहते हैं, कर्ता के बाद जो कुछ भी बचेगा उसी को हम बोल देते हैं विधेय। अब देखिए कर्ता के साथ यहाँ पर जो भी शब्द आएगा वो विधेय का विस्तार होगा, सॉरी उद्देश्य का विस्तार। कर्ता के साथ कर्ता को हम क्या बोलेंगे, उद्देश्य बोलेंगे। तो कर्ता के साथ आने वाले शब्द क्या हो जाएंगे, उद्देश्य का विस्तार। इसी तरीके से कर्म और क्रिया के साथ आने वाले शब्द को हमने क्या बोला, कर्म और क्रिया को बोल दिया विधेय। तो कर्म और क्रिया के साथ आने वाले शब्द को हमने क्या बोला, विधेय का विस्तार। एक लाइन में सिर्फ इतना सा समझना है, कर्ता आप पहचान लेंगे तो कर्ता उद्देश्य होगा, बाकी जो कुछ भी बचेगा मेरे भाई वही आपका क्या हो जाएगा, विधेय हो जाएगा। कंप्लीट बातें यहाँ तक समझ में आई कि नहीं। अब चलिए चलते हैं वाक्य के कितने प्रकार होते हैं। तो वाक्य के प्रकार अर्थ के आधार पर अलग होते हैं और रचना के आधार पर अलग होते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं रचना के आधार पर वाक्य के भेद। तब तक आप इन चीज़ों को यहाँ से अच्छे से नोट करिए। वाक्य के भेद, वाक्य के भेद, एक तो आपका रचना के आधार पर, रचना के आधार पर वाक्य के भेद। दूसरा आपको समझना है अर्थ के आधार पर, वाक्य के भेद, ये दो चीजें हो गई। अब चलिए समझते हैं। पहला है आपका रचना के आधार पर। रचना के आधार पर वाक्य के भेद। रचना के आधार पर वाक्य के भेद, तो पहला आपका हो जाएगा सरल वाक्य, दूसरा हो जाएगा संयुक्त वाक्य, तीसरा आपका हो जाएगा मिश्र वाक्य। मिश्र वाक्य, ठीक। ये आपके क्या होते हैं, रचना के आधार पर तीन प्रकार के वाक्य। आइए सबसे पहले वाक्य के बारे में समझते हैं। सबसे पहले सरल वाक्य। सबसे पहले सरल वाक्य क्या होता है? सरल वाक्य वह वाक्य होता है जिसमें एक उद्देश्य और एक विधेय होता है। वह वाक्य जिसमें एक उद्देश्य और एक विधेय होता है, एक विधेय होता है। दो तीन बातों को आप समझेंगे, जब दो तीन बातें आप लोग समझ पाएंगे तो सरल वाक्य अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। एक उद्देश्य और एक विधेय का मतलब होता है कि एक कर्ता और एक आपका क्रिया, और कर कहने का मतलब कोई भी काम हुआ होगा वह एक ही काम होगा या एक ही क्रिया होगी, उसे ही हम सरल वाक्य कहते हैं। एक उद्देश्य और एक विधेय का मतलब क्या होगा भाई? एक उद्देश्य और एक विधेय का मतलब होगा कि कर्ता होगा, कर्म होगा, क्रिया होगा। मतलब कहने का यह है कि कोई एक ही क्रिया होगी, कोई एक ही काम होगा, उसे ही हम सरल वाक्य कहते हैं। एग्जाम्पल में अशोक मैच खेलता है। अशोक मैच खेलता है, एग्जाम्पल में आपको बताना है कि वाक्य सरल होगा, संयुक्त होगा या मिश्र वाक्य होगा। तो सबसे पहले समझना है कि यहाँ पे अशोक जी आपके क्या हो जाएंगे, ये अशोक जी आपके यहाँ पे उद्देश्य होंगे कि नहीं होंगे, कर्ता होंगे मतलब उद्देश्य होंगे, और यहाँ पे खेलना आपकी क्या होगी, क्रिया होगी। तो खेलना क्रिया है और क्रिया ए आपके मैच आपके क्या है, कर्म है। तो ए वाला भाग उद्देश्य, बाकी बचा भाग आपका क्या हो जाएगा, विधेय हो जाएगा। तो इस वाक्य में एक उद्देश्य और एक विधेय ही तो है, और एक उद्देश्य और एक विधेय वाला वाक्य ही क्या हो जाएगा, सरल वाक्य हो जाएगा। या दूसरी बात को हमने समझाया कि जिस वाक्य में एक ही क्रिया हो, एक ही काम हो, इसका मतलब है कि एक काम क्या है कि अशोक मैच खेलता है, बाकी दूसरा कोई काम नहीं हो रहा है यहाँ पे, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पे सरल वाक्य हो जाएगा। दूसरे एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। राकेश ने भोजन किया। दूसरा एग्जाम्पल है राम पढ़ता है। अब इसमें आप लोगों को बताना है कि इसमें कौन सा वाक्य होगा, सरल होगा, संयुक्त होगा या मिश्र होगा। जब आपको संयुक्त वाक्य पढ़ाएंगे एकदम बेसिक से ये चीज़ें आपकी बिल्कुल अलग दिखाई देंगी, मिश्र वाक्य बिल्कुल अलग दिखाई देगा और सरल वाक्य भी बिल्कुल अलग ही दिखाई दे रहा है। जैसे हमने कहा राकेश ने भोजन किया, अब राकेश यहाँ पे कर्ता होंगे, इसका मतलब राकेश जी यहाँ पे क्या हो जाएंगे, सॉरी उद्देश्य हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे यहाँ पे, उद्देश्य हो जाएंगे। भोजन करना क्या हो जाएगा आपका, भोजन किया, ये आपकी यह क्रिया मतलब ये आपकी विधेय हो जाएंगे। तो एक उद्देश्य एक विधेय, क्या कहा जाएगा, सरल वाक्य। या यहाँ पे सिर्फ एक काम हो रहा है कि राकेश ने भोजन किया, केवल एक काम है, और एक काम करेगा तो क्या हो जाएगा, या एक क्रिया होगी तो क्या हो जाएगा, सरल वाक्य। राम पढ़ता है, ये भी आपका क्या हो जाएगा, ये भी आपका सरल वाक्य हो जाएगा। नोट में आप बना करके लिख लीजिएगा। एक बात आप लोग नोट में करके लिख, जिन वाक्यों में केवल एक क्रिया घटित होती है उसे ही हम सरल वाक्य कहते हैं। जिन वाक्यों में वाक्यों में केवल केवल एक ही क्रिया घटित होती है घटित होती है, उसे ही हम क्या बोलते हैं, उसे ही सरल वाक्य बोलते हैं। यहाँ तक सारी बातें आप लोगों को बहुत बेहतर तरीके से समझ में आई होंगी। अगर यह सेशन आप लोगों को समझ में आया है तो आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और इसके बाद बाकी बचे हुए आपके जो टॉपिक हैं, संयुक्त वाक्य हैं, मिश्र वाक्य हैं, इन सभी पर हम विस्तृत अध्ययन नेक्स्ट क्लास में करते हैं। ओके, थैंक यू, जय हिंद।